हैलो लाइस तो मैं हूँ गोविद और आप सभी लोगों का स्वागा थे मेरे यूट्यूब चैनल में तो अभी जैसे की दिपावली आ रहा है तो दिपावली में बेहन लोग जो है घर कुंदा भरती है तो मैं और मेरे बड़े भईया सुमीत वहिया जो है हम लोग दोनों मि कीज़े का सब्सक्राइब और वीडियो पसंद आया वीडियो पुलिजे लाइक तो गाइज यहां पर जो है देख सकते हैं काम चल रहा है कि दार मात का इसमें भी थोड़ा बहुत का मि बचा हुआ है और मेरे शुमीत वहिया देख लिजीए इनका वी यूट्यूब मैं चैनल है जिनका नाम है बीगर विरेंड़ वोई तो देख लिजे आप लोग यहीं पर भी जो है देखिए और कलरिंग किया जा रहा है और यह मेरी छोटी बहन रानी यहीं हर साल दिपावली में घरकुंडा भरती है देख लिजे कैसे मुस्कुरा रही है एक नंबर यह देख पेंटिंग के यह कलकार है बिगर विरेंड़ वोई देख सकते हैं आप लोग कितना मस्त अदम जो है पेंटिंग यहां पर कर रहे हैं देखिए आप लोग और हाँ आप लोगों को मेरे सुमित भाया का पेंटिंग कैसा लगना है आप लोग कॉमेंट बॉक्स में जरूर ब पूरा थर्मा कॉल का बना हुआ है पीछे आगे देख सकते हैं यह देख लिजे उपर का वागा है यह देख लिए और यह रानी जो कि सुमित भाया का पेंटिंग करने में हेल्प कर रही है तो यह देख सकते हैं इधर जो है अब किया जा रहा है इसे इधर घुमा देजे यह फोला यह देखिए कितना मस्ट जो है पेंटिंग हो रहा है यहां पर कुछ यूनिक हमारे जो सुमित भाया है वह हर मतलब हर टाइम में कुछ यूनिक करने का सुचते हैं और अपना चैनल का भी यूनिक नाम रखें बिगर ब्रेंड़ बॉय बेह बड़े अए लेखिए लेंड़ें बलाइम थाव पर करेंड़ें झाट रहीं लाएं़ लाएंड़ें पसे जब ड़रेंड़ेंड़ेंड़ेंड़ें लाएंदार आप और हाँ गाइज मेरे सुमित भईया का जो है चैनल बीगर ब्रेंडड वोई आप लोग उसे प्यार सपोर्ट उनके उपर बनाए रखिए जितना ज्यादा से ज्यादा हो उतना इन्हें सपोर्ट किजिए और सपोर्ट करते रहे और साथे साथ मुझे भी सपोर्ट करिए कि दम फटा फट जटा जट दम मार रहे हैं तो यह देख लिजेगा इस यह पूरा आगे से कितरा मस्त लग रहा है अभी पूरा काम हुआ नहीं है पूरा काम हो जाने के बाद और यह मस्त दम लगेगा हो गया तो आप इस कुछ प्रेंटिंग के बारे में कुछ बोलिए कि कैसा लगा तो तो गाइज मेरे जो सुमित भाया है वो थोड़ा सर्माग है इसलिए आप लोगों के सामने वो कुछ नहीं बोलें तो यहीं था गाइज हमारा केदारनाथ और अगर आप लोगों को केदारनाथ हम हमारा पसंद आया तो किजिए वीडियो को लाइक चैनल पर नहीं है चैनल को किजिए सब्सक्राइब देखिए हमारा केदारनाथ एदम पूरा एदम पूरा मस्त लग रहा है अभी इसमें यहां पे काम भी जो है बचा हुआ है अभी पूरा इसमें भी डिजाइन देना बचा हुआ है और यह जो है आप लोग उपर का भाग देख रहे हैं यहां पे जंडा या फिर तिरसूल लगाया जाएगा तो कैसा लगा हमारा केदारनाथ आप लोग कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताई